भगवत गीता में यह साफ साफ लिखा है कि जब जब इस पृथ्वी पर पाप बढ़ेगा तब तब भगवान विष्णु इस पृथ्वी पर अवतरित होकर पापियों का नाश करेंगे। भगवान शिव और भगवान विष्णु ने कई बार इस पृथ्वी पर अवतार लिया है। भगवान शिव के 18 अवतारों के बारे में हमने आपको इस वीडियो में विस्तार से बताया था, लेकिन आज हम आपको भगवान विष्णु के 10 अवतार नहीं बल्कि 24 अवतारों के बारे में विस्तार से बताएंगे। भगवान विष्णु के 23 अवतार अब तक इस पृथ्वी पर अवतरित हो चुके हैं। अंतिम अवतार कल्कि जी होंगे, जो कि कलयुग के अंत में अवतरित होंगे। नमस्कार मित्रों, आपका Gyan Villa यूट्यूब चैनल में स्वागत है। नंबर 1, श्री सनकादि मुनि अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार सृष्टि के आरंभ में लोक पितामह ब्रह्मा ने अनेक लोगों की रचना करने की इच्छा से घोर तपस्या की। उनके तप से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने तप अर्थ वाले सन नाम से युक्त होकर सनक, सनंदन, सनातन और संत कुमार नाम के चार मुनियों के रूप में अवतार लिया। यह चारों प्रचंड काल से ही मोक्ष मार्ग परायण, ध्यान में तल्लीन, नित्य सिद्ध एवं नित्य विरक्त थे। यह भगवान विष्णु के सर्वप्रथम अवतारों में माने जाते हैं। नंबर 2, वराह अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान विष्णु ने दूसरे अवतार वराह रूप में जन्म लिया था। पौराणिक काल में दैत्य हिरण्याक्ष ने जब पृथ्वी को ले जाकर समुद्र में छिपा दिया था, तब ब्रह्मा के नाक से भगवान विष्णु वराह रूप में प्रकट हुए थे। भगवान विष्णु के इस रूप को देखकर सभी देवता व ऋषि मुनियों ने उनकी स्तुति की थी। सबके आग्रह पर भगवान वराह ने पृथ्वी को ढूंढना प्रारंभ किया था। अपने मुंह की सहायता से उन्होंने पृथ्वी का पता लगाया था और समुद्र के अंदर जाकर अपने दांतों में रखकर वह पृथ्वी को बाहर ले आए थे। जब हिरण्याक्ष दैत्य ने यह देखा तो उसने भगवान विष्णु के वराह रूप को युद्ध के लिए ललकारा। दोनों में भीषण युद्ध हुआ और अंत में भगवान वराह ने हिरण्याक्ष का वध कर दिया था। नंबर 3, नारद अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार देव ऋषि नारद भी भगवान विष्णु के ही अवतार हैं। शास्त्रों के अनुसार नारद मुनि ब्रह्मा के 7 मानस पुत्रों में से एक थे। उन्होंने कठिन तपस्या से देव ऋषि पद प्राप्त किया था। वह भगवान विष्णु के अनन्य भक्तों में से एक माने जाते हैं। देव ऋषि नारद धर्म के प्रचार तथा लोक कल्याण के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहे थे। श्रीमद् भगवद गीता के दशम अध्याय के 26वें श्लोक में स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने इनकी महत्वता को स्वीकार करते हुए कहा है, देव ऋषियों में मैं नारद हूँ। नंबर 4, नर नारायण। सृष्टि के आरंभ में भगवान विष्णु ने धर्म की स्थापना के लिए दो रूपों में अवतार लिया था। इस अवतार में वह अपने मस्तक पर जटा धारण किए हुए थे। उनके हाथों में हंस, चरणों में चक्र एवं वृक्ष स्थल में श्री वत्स के चिन्ह थे। उनका संपूर्ण वेश तपस्वियों के समान था। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान विष्णु ने नर नारायण के रूप में यह अवतार लिया था। नंबर 5, कपिल मुनि अवतार। भगवान विष्णु ने पांचवा अवतार कपिल मुनि के रूप में लिया था। इनके पिता का नाम महर्षि कर्दम व माता का नाम देवहूति था। भगवान कपिल के क्रोध से ही राजा सागर के 60,000 पुत्र भस्म हो गए थे। कपिल मुनि भागवत धर्म के प्रमुख 12 आचार्यों में से एक हैं।
नंबर छह, दत्तात्रेय अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार दत्तात्रेय भी भगवान विष्णु के अवतार थे। भगवान दत्तात्रेय ब्रह्मा, विष्णु और महेश के अवतार माने जाते हैं। भगवान शंकर का साक्षात रूप महाराज दत्तात्रेय में मिलता है और तीनों ईश्वरीय शक्तियों से सम्माहित महाराज दत्तात्रेय की आराधना बहुत ही सफल और जल्द ही फल देने वाली मानी जाती है। महाराज दत्तात्रेय आजन्म ब्रह्मचारी, अवधूत और दिगंबर रहे थे। नंबर सात, यज्ञ। भगवान विष्णु के सातवें अवतार का नाम यज्ञ है। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान यज्ञ का जन्म स्वयंभू मानव अवतार में हुआ था। भगवान यज्ञ के उनकी धर्म पत्नी दक्षिणा से अत्यंत तेजस्वी बारह पुत्र उत्पन्न हुए थे और वह ही स्वयंभू मानव अवतार में याम नामक बारह देवता कहलाते हैं। नंबर आठ, भगवान ऋषभदेव। भगवान विष्णु ने ऋषभदेव के रूप में आठवां अवतार लिया था। धर्म ग्रंथों के अनुसार महाराज नाभि की कोई संतान नहीं थी, इस कारण उन्होंने अपनी धर्म पत्नी मेरु देवी के साथ पुत्र की कामना से यज्ञ किया। यज्ञ से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु स्वयं प्रकट हुए और उन्होंने महाराज नाभि को वरदान दिया कि मैं तुम्हारे यहाँ पुत्र रूप में जन्म लूंगा। वरदान स्वरूप कुछ समय बाद भगवान विष्णु महाराज नाभि के यहाँ पुत्र रूप में जन्मे। पुत्र के अत्यंत सुंदर और सुंगठित शरीर को देखकर महाराज नाभि ने उसका नाम ऋषभ यानी कि श्रेष्ठ रखा। नंबर नौ, आदिराज पृथु। भगवान विष्णु के एक अवतार का नाम आदिराज पृथु था। धर्म ग्रंथों के अनुसार स्वयंभू मनु के वंश में अंग नामक प्रजापति का विवाह मृत्यु की मानसिक पुत्री सुनीता के साथ हुआ था। उनके यहाँ वेन नामक पुत्र हुआ। उसने भगवान को मानने से इनकार कर दिया और स्वयं की पूजा करने के लिए कहा। तब महर्षियों ने मंत्र पूत कुशों से उसका वध कर दिया। तब महर्षि ने पुत्रहीन राजा वेन की भुजाओं को मंथन किया, जिससे पृथु नामक पुत्र उत्पन्न हुआ। पृथु के दाहिने हाथ में चक्र और चरणों में कमल का चिन्ह देखकर ऋषियों ने बताया कि पृथु के वेश में स्वयं श्री हरि का अंश अवतरित हुआ है। नंबर दस, मत्स्य अवतार। पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु ने सृष्टि को प्रलय से बचाने के लिए मत्स्य अवतार लिया था। इस अवतार में भगवान विष्णु ने इस संसार को भयानक जल प्रलय से बचाया था। साथ ही उन्होंने हयग्रीव नामक दैत्य का भी वध किया था, जिसने वेदों को चुराकर सागर की गहराई में छिपा दिया था। नंबर दस, कूर्म अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान विष्णु ने कूर्म यानी कि कछुए का अवतार लेकर समुद्र मंथन में सहायता की थी। भगवान विष्णु के कूर्म अवतार को कच्छप अवतार भी कहा जाता है। समुद्र मंथन करने के लिए मंदराचल पर्वत को मथानी और नागराज वासुकी को नेति बनाया गया था, किंतु मंदराचल के नीचे कोई आधार नहीं होने के कारण वह समुद्र में डूबने लगा। यह देखकर भगवान विष्णु विशाल कूर्म यानी कि कछुए का रूप धारण कर समुद्र में मंदराचल के आधार बन गए। भगवान कूर्म की विशाल पीठ पर मंदराचल तेजी से घूमने लगा। इस प्रकार समुद्र मंथन संपन्न हुआ। नंबर बारह, धनवंतरी अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार जब देवताओं और दैत्यों ने मिलकर समुद्र मंथन किया तो उसे सबसे पहले भयानक विष निकला, जिसे भगवान शिव ने पी लिया। इसके बाद समुद्र मंथन से उच्च श्रेवा घोड़ा, देवी लक्ष्मी, ऐरावत हाथी, कल्प वृक्ष, अप्सराएं और भी बहुत सारे रत्न निकले और सबसे अंत में भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर प्रकट हुए। यही धन्वंतरी भगवान विष्णु के अवतार माने गए हैं। इन्हें औषधियों का स्वामी भी माना जाता है।
नंबर तेरह, मोहिनी अवतार। पौराणिक कथाओं के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान सबसे अंत में धनवंतरी अमृत कलश लेकर निकले। जैसे ही अमृत मिला, अनुशासन भंग हो गया। देवताओं ने कहा कि हम ले ले और दैत्यों ने कहा कि हम ले लें। इसी खींचातानी में इंद्र का पुत्र जयंत अमृत कुंभ लेकर भाग गया। सारे दैत्य व देवता भी उसके पीछे भागे। असुरों और देवताओं में भयंकर मार काट मच गई। देवता परेशान होकर भगवान विष्णु के पास गए। तब भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया। भगवान ने मोहिनी रूप में सबको मोहित कर लिया। मोहिनी ने देवता व असुरों की बात सुनी और कहा कि यह अमृत कलश मुझे दे दीजिए, मैं बारी बारी से देवता व असुरों को अमृत पान करा दूंगी। दोनों ही मान गए। देवता एक तरफ तथा असुर दूसरी तरफ बैठ गए। फिर मोहिनी रूप धरे भगवान विष्णु ने मधुर गान गाते हुए, नृत्य करते हुए देवता व असुरों को अमृत पान करवाना प्रारंभ किया। वास्तविकता में मोहिनी अमृत पान तो सिर्फ देवता को ही करा रही थी, जबकि असुर समझ रहे थे कि वह भी अमृत पान कर रहे हैं। इस प्रकार भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लेकर देवताओं का भला किया। नंबर चौदह, भगवान नरसिंह अवतार। भगवान विष्णु ने नरसिंह अवतार लेकर दैत्यों के राजा हिरण्यकश्यप का वध किया था। धर्म ग्रंथों के अनुसार दैत्यों का राजा हिरण्यकश्यप स्वयं को भगवान से भी अधिक बलवान मानता था। उसके राज्य में जो भी भगवान विष्णु की पूजा करता वह उसको दंडित कर देता था। उसके पुत्र का नाम प्रहलाद था। प्रहलाद बचपन से ही भगवान विष्णु का परम भक्त था। यह बात जब हिरण्यकश्यप को पता चली तो वह बहुत ही क्रोधित हुआ और प्रहलाद को समझाने का प्रयास किया, लेकिन फिर भी जब प्रहलाद नहीं माने तो हिरण्यकश्यप ने उसे मृत्यु दंड दे दिया। हर बार भगवान विष्णु के चमत्कार से वह बच गया। हिरण्यकश्यप की बहन होलिका थी, जिसे अग्नि से न जलने का वरदान प्राप्त था। वह प्रहलाद को लेकर धधकती हुई अग्नि में बैठ गई। तब भी भगवान विष्णु की कृपा से प्रहलाद बच गए और होलिका जल गई। जब हिरण्यकश्यप स्वयं प्रहलाद को मारने ही वाला था, तब भगवान विष्णु नरसिंह अवतार लेकर खंभे से प्रकट हुए और उन्होंने अपने नाखूनों से हिरण्यकश्यप का वध कर दिया। नंबर पंद्रह, वामन अवतार। सतयुग में प्रहलाद के पौत्र दैत्यराज बलि ने स्वर्ग लोक पर अधिकार कर लिया। सभी देवता इस विपत्ति से बचने के लिए भगवान विष्णु के पास गए। तब भगवान विष्णु ने उनको मदद करने का आश्वासन दिया। कुछ समय पश्चात भगवान विष्णु ने वामन अवतार में जन्म लिया। एक बार जब बलि महान यज्ञ कर रहा था, तब भगवान वामन बलि की यज्ञशाला में गए और राजा बलि से तीन पग धरती दान में मांगी। राजा बलि के गुरु शुक्राचार्य भगवान की लीला को समझ गए और उन्होंने बलि को दान देने से मना कर दिया, लेकिन बलि ने फिर भी भगवान वामन को तीन पग धरती देने का संकल्प ले लिया। भगवान वामन ने विशाल रूप धारण कर एक पग धरती पर, दूसरा पग स्वर्ग लोक पर और तीसरा पग रखने के लिए जब कोई स्थान नहीं बचा था तो बलि ने भगवान वामन को अपना सिर पर पग रखने के लिए कहा। बलि के सिर पर पग रखने से वह सुतल लोक पहुंच गया। बलि की दानवीरता देकर भगवान ने उसे सुतल लोक का स्वामी बना दिया। इस तरह भगवान वामन ने देवताओं की सहायता कर उन्हें स्वर्ग पुनः लौटाया।
नंबर 16, हयग्रीव अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार एक बार मधु और कैटभ नाम के दो शक्तिशाली राक्षस ब्रह्मा जी से वेदों का हरण कर रसातल में पहुंच गए। वेदों का हरण हो जाने से ब्रह्मा जी बहुत ही दुखी हुए और भगवान विष्णु के पास पहुंचे। तब भगवान ने हयग्रीव अवतार लिया। इस अवतार में भगवान विष्णु की गर्दन और मुख घोड़े के समान था। तब भगवान हयग्रीव रसातल में पहुंचे और मधु कैटभ का वध कर वेद पुनः भगवान ब्रह्मा को दे दिए। नंबर 17, श्री हरि अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार प्राचीन समय में त्रिकुट नामक पर्वत की तराई में एक शक्तिशाली गजेंद्र अपने हाथियों के साथ रहता था। एक बार वह अपनी हथनियों के साथ तालाब में स्नान करने गया। वहां एक मगरमच्छ ने उसका पैर पकड़ लिया और पानी के अंदर खींचने लगा। शिथिल पड़ गया और उसने भगवान श्री हरि का ध्यान किया। गजेंद्र की स्तुति सुनकर भगवान श्री हरि प्रकट हुए और उन्होंने अपने चक्र से मगरमच्छ का वध कर दिया। भगवान श्री हरि ने गजेंद्र का उद्धार कर उसे अपना पार्षद बना लिया। नंबर 18, परशुराम अवतार। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार परशुराम भगवान विष्णु के प्रमुख अवतारों में से एक थे। परशुराम भार्गव वंश से जन्मे विष्णु के छठे अवतार हैं। उनका जन्म त्रेता युग में हुआ था। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार उनका जन्म भृगु श्रेष्ठ महर्षि जमदग्नि द्वारा यज्ञ से प्रसन्न होकर देवराज इंद्र के वरदान स्वरूप पत्नी रेणुका की गर्भ से हुआ था। उन्हें भगवान विष्णु का अंशावतार भी कहा जाता है, क्योंकि भारतीय पौराणिकता में परशुराम क्रोध से पर्याप्त रहे हैं। अपने पिता की हत्या के प्रतिशोध स्वरूप उन्होंने क्षत्रियों के साथ 21 बार युद्ध किया था और उनका समूल नाश भी किया था। परशुराम जी का उल्लेख रामायण और महाभारत दोनों ही महाकाव्यों में मिलता है। नंबर 19, महर्षि वेदव्यास। पुराणों में महर्षि वेदव्यास को भी भगवान विष्णु का अवतार कहा गया है। भगवान व्यास नारायण के कलावतार थे। वह महाज्ञानी महर्षि पराशर के पुत्र रूप में प्रकट हुए थे। उन्होंने ही मनुष्य की आयु और शक्ति को देखते हुए वेदों के विभाग किए थे, इसीलिए उन्हें वेद व्यास भी कहा जाता है। इन्होंने ही महाभारत ग्रंथ की रचना भी की थी। नंबर 20, हंस अवतार। एक बार भगवान ब्रह्मा अपनी सभा में बैठे थे, तभी वहां उनके मानस पुत्र सनकादि पहुंचे और भगवान ब्रह्मा से मनुष्य के मोक्ष से संबंध में चर्चा करने लगे। तभी वहां भगवान विष्णु महाहंस के रूप में प्रकट हुए और उन्होंने सनकादि मुनियों के संदेह का निवारण किया। इसके बाद सभी ने भगवान हंस की पूजा की। इसके बाद महाहंस स्वरूपधारी श्री भगवान अदृश्य होकर अपने पवित्र धाम चले गए। नंबर 21, श्री राम अवतार। त्रेता युग में राक्षस राज रावण का बहुत ही आतंक था। उससे देवता भी डरते थे। उसके वध के लिए भगवान विष्णु ने राजा दशरथ के यहाँ माता कौशल्या की गर्भ से पुत्र रूप में जन्म लिया था। इस अवतार में भगवान विष्णु ने अनेक राक्षसों का वध किया था और मर्यादा का पालन करते हुए अपना जीवन यापन किया था। नंबर 22, श्री कृष्ण अवतार। द्वापर युग में भगवान विष्णु ने श्री कृष्ण अवतार लेकर अधर्मियों का नाश किया था। भगवान श्री कृष्ण का जन्म कारागार में हुआ था। इनके पिता का नाम वासुदेव और माता का नाम देवकी था। भगवान श्री कृष्ण ने इस अवतार में अनेक चमत्कार किए और दुष्टों का सर्वनाश किया।
कंस का वध भी भगवान श्री कृष्ण ने ही किया था। महाभारत के युद्ध में अर्जुन के सारथी बने और दुनिया को गीता का ज्ञान दिया। धर्मराज युधिष्ठिर को राजा बनाकर धर्म की स्थापना की। भगवान विष्णु का यह अवतार सभी अवतारों में श्रेष्ठ माना जाता है। नंबर तेईस, बुद्ध अवतार। धर्म ग्रंथों के अनुसार बौद्ध धर्म के प्रवक्ता गौतम बुद्ध भी भगवान विष्णु के ही अवतार थे, परंतु पुराणों में वर्णित भगवान बुद्ध देव का जन्म गया में समीप कीकट में हुआ बताया गया है और उनके पिता का नाम अजन बताया गया है। नंबर चौबीस, कल्कि अवतार। कल्कि भगवान विष्णु के अंतिम अवतार कहलाएंगे। धर्म ग्रंथों के अनुसार कलयुग में भगवान विष्णु कल्कि रूप में अवतार लेंगे। कल्कि अवतार कलयुग और सतयुग के संधि काल में होगा। यह अवतार चौसठ कलाओं से युक्त होगा। कल्कि देवदत्त नामक घोड़े पर सवार होकर संसार से पापियों का विनाश करेंगे और धर्म की पुनः स्थापना करेंगे। तो मित्रों, यह थे भगवान विष्णु के चौबीस अवतार। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर महाभारत, भगवत गीता, गरुड़ पुराण और हिंदू धार्मिक कथाएं वीडियो माध्यम से देखने को मिलेंगी। अगर आप इन सब वीडियोस को देखने में रुचि रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।